बिल्कुल सही कह रहे हो कि आ गए हम ज्ञान देने के लिए। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसा कुछ डिस्कस करने वाले हैं जो MBBS में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेने के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हमको डीएम कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, ईमेल तक कर रहे हैं और इंस्टाग्राम में तो खैर चलता ही रहता है और कमेंट में भी लिखते हैं तो कमेंट में सारों का रिप्लाई नहीं कर पाते। तो आप थंबनेल में देख लिए होंगे कि हम फर्स्ट ईयर के बारे में क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं और हम वही सब डिस्कस करेंगे जो हम अभी तक मेरा फर्स्ट ईयर जो चला है तो उसमें जो जो experience रहा मेरा और जो जो ऑब्जर्व किए हैं जो हम खुद नहीं कर पाए वो गलती आप ना करें तो हम वही बताएंगे। और I feel blessed कि इतने सारे लोग हमको डीएम कर रहे हैं, मैसेज कॉल कर रहे हैं, तो इसलिए खुशी होती है कि यार इतने सारे लोगों को इन्फॉर्मेशन हमसे ही लेना है, how famous I am. तो जिन लोगों का MBBS में एडमिशन हो चुका है फर्स्ट ईयर में, खास उन लोगों के लिए है ये वीडियो। तो फर्स्ट ईयर में तीन सब्जेक्ट्स होते हैं, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री एंड एनाटॉमी। अब कुछ लोग कहेंगे कि यार ये तो सबको पता होता है कि फर्स्ट ईयर में कौन सब्जेक्ट है, लेकिन एक सच्ची घटना पे आधारित है, मेरे साथ हुआ था कि यार एक भैया जो है इंटर्न के, वो हमसे पूछे कि अच्छा बताओ अभी फर्स्ट ईयर में कौन कौन सब्जेक्ट है, तो मेरे मुंह से भक्के से निकल गया फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। उफ ओह, उसके बाद जो मेरा एम्बेरेसिंग मोमेंट था क्या ही बताया यार। तो इन तीन सब्जेक्ट फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और एनाटॉमी को थ्योरी और प्रैक्टिकल में डिवाइड कर दिया गया। थ्योरी के क्लासेस होते हैं और प्रैक्टिकल का लैब होता है। तो थ्योरी क्लास तो नॉर्मल चीज़ होता है जो क्लास करते आए अब तक, लेकिन प्रैक्टिकल जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिकल में भी एनाटॉमी को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है, एक हिस्टोलॉजी, एक ऑस्टियोलॉजी और एक डीएच, डाइसेक्शन हॉल। आपको पता ही है डीएच में क्या है, डाइसेक्शन हॉल में क्या होता है कि एक डेड बॉडी रहता है, उसको हम लोग डाइसेक्ट करके हर पार्ट को स्टडी करते हैं। और ऑस्टियो लैब में क्या होता है, ऑस्टियो मतलब हड्डी, तो उसमें हड्डी लेते हैं और, और सारे हड्डी को मतलब बॉडी के सारे बोन्स को स्टडी करते हैं, हर पार्ट्स, और उसमें क्या क्या मसल अटैचमेंट है या फिर कौन वेन कहाँ से पास हो रहा है, नर्व कहाँ से पास हो रहा है, आर्टरी और फिर लिगामेंट अटैचमेंट, ये सब पढ़ते हैं ऑस्टियोलॉजी में। और हिस्टोलॉजी लैब में क्या पढ़ते हैं कि हिस्टो में क्या पढ़ते हैं, हिस्टो में ऐसा कुछ नहीं, बस माइक्रोस्कोप में कोई एक टिश्यू दे दिया होगा, आप उसको पहचानिए, उसके फीचर्स याद करिए और लाइक थ्योरी क्लासेस। सबसे खास बात यह है एनाटॉमी के प्रैक्टिकल की कि सबके फाइल्स बनते हैं, सबके मतलब कि हिस्टोलॉजी का एक फाइल बनेगा और एक डीएच का फाइल बनेगा। ये सब फाइल कंप्लीट होना चाहिए वरना अटेंडेंस नहीं मिलता है। खैर बायोकेमिस्ट्री का लैब की बात करें तो एक लॉग बुक होता है बस। सबसे इजी प्रैक्टिकल शायद बायोकेमिस्ट्री का ही होता है, लेकिन इजी इन द सेंस कि यार ज़्यादा काम नहीं है, लेकिन हफ्ते में एक ही बार होता है। लेकिन यह है कि उसमें एक्सपेरिमेंट, उसमें बायोकेमिस्ट्री लैब में क्या होता है कि ब्लड का सारा कंस्टिट्यूएंट्स देखना पड़ता है, नॉर्मल एबनॉर्मल, फिर यूरिन का देखना पड़ता है, यही सब मतलब एनालाइज करना पड़ता है बायोकेमिस्ट्री लैब में। और रही बात फिजियोलॉजी लैब की, तो फिजियोलॉजी लैब में भी तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। पहला पार्ट होता है ह्यूमन लैब, जिसमें कि हम होल बॉडी एग्जामिनेशन सीखते हैं। आपको ये अगर हम ब्रीफ में बताएं तो स्टेथोस्कोप, मैनोमीटर जिससे कि बीपी नापते हैं, और फिर ऑक्सीमीटर, रेस्पिरेटरी मीटर, स्पायरोमीटर, ये सब मतलब स्पायरोमेट्री और सारा कुछ चेक करते हैं इसमें ह्यूमन लैब में। जबकि हिमेटोलॉजी लैब होता है, हिमेटोलॉजी, हिमेट मतलब खून, तो वहाँ पे हम अपने फिंगर को प्रिक करते हैं और वहाँ से ब्लड निकालते हैं, और ब्लड निकालने के बाद उसको स्टडी करते हैं, ब्लड के सारे कंस्टिट्यूएंट्स को स्टडी करते हैं। और तीसरा जो लैब है वो है कैल लैब।
कंप्यूटर जो भी है उसका फुल फॉर्म है, एम्फीबियन लैब है वो। तो उसमें क्या करते हैं, जैसा आपने सुना होगा पहले कि MBBS जो करते हैं तो वो मेंढक को काट कूट के देखते हैं, पढ़ते हैं उसमें। लेकिन यहाँ पे अभी जो है, यहाँ पे क्या पूरे इंडिया में जो फ्रॉग को चीर फाड़ करना होता है, डाइसेक्ट करना, वो बैन कर दिया गया है। तो अभी क्या होता है, क्या लैब में सिर्फ थ्योरी ही थ्योरी होता है। तो टोटल फाइल्स की बात करें तो क्या क्या हो गया, एक तो डीएच फाइल हो गया, एक हिस्टो फाइल हो गया, और एक बायोकेमिस्ट्री का लॉग बुक हो गया, एक फिजियोलॉजी का लॉग बुक हो गया। फिजियो का एक ही लॉग बुक में सारा कुछ लिखा जाता है। तो बेहतर यही होगा कि आप पहले से ही सारा कुछ को लिख के रखें ताकि आपको मतलब बस जाकर प्रैक्टिकल करना है। ये सब चेक भी कराना होता है हर प्रैक्टिकल के बाद। हम बात करें टाइमिंग की कि किस किस टाइमिंग में क्लासेस होता है, तो अब तक या तो आप सुन लिए होंगे या नहीं तो कोई बात नहीं, सुन लीजिए। MBBS कर रहे हैं चूंकि, तो उसमें बहुत हेक्टिक शेड्यूल होता है। तो क्या होता है कि सुबह आठ बजे से लेकर के शाम चार बजे तक लगातार क्लास होता है। बीच में सिर्फ एक घंटे का लंच ब्रेक होता है, एक से दो। और ये जो आठ घंटे का सात घंटे का क्लास हुआ, इसमें थ्योरी क्लासेस होता है पाँच घंटे का और एक घंटे दो घंटे का एक प्रैक्टिकल क्लास, या फिर तीन घंटे का थ्योरी क्लास और दो दो घंटे का दो प्रैक्टिकल क्लास, ये सब होता है। ये हमारे कॉलेज का शेड्यूल है कि आठ से चार, किसी किसी कॉलेज में नौ से पाँच होता है, किसी में तो यार अटेंडेंस का उतना मसला नहीं होता, लोग नौ से एक दो जाते हैं, वो सब कॉलेज का अपना। हमारा कॉलेज काफ़ी रेप्यूटेड है और हमारा कॉलेज जो है वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी का कॉलेज है, सेंट्रल कॉलेजेस में आता है, इसलिए यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही टाइट टाइट रूल्स। अभी तो MBBS का 2022 का जो एडमिशन हो चुका है, तो अभी तो उन लोग का सिर्फ वो फाउंडेशन ही चल रहा होगा एज I hope. तो फाउंडेशन कोर्स जो है वो एक हफ्ता तक चलता है, उस सिर्फ एक हफ्ता तक फाउंडेशन चलेगा, उसके बाद फिर फाउंडेशन भी चलेगा और साथ साथ में मेन क्लासेस भी शुरू हो जाएगा। पढ़ाई करने की बात करें तो क्लास लेक्चर के अलावा सारे स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट सारे स्टूडेंट्स बुक तो पढ़ते ही पढ़ते हैं, उसके अलावा कुछ ऑनलाइन लेक्चर्स होता है जिसका सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है, वो लेके पढ़ते हैं। अब तुम ही बताओ कि यार अगर हम क्लास में भी आठ घंटा पढ़ें, उसके अलावा लेक्चर्स पढ़ें, बुक पढ़ें, तो भाई इंजॉय कब करेंगे? इसीलिए जो है हम लोग क्लास में एंजॉय करते हैं, सीक्रेट है। हाँ, लेकिन थ्योरी क्लासेस में एंजॉय करते हैं, प्रैक्टिकल नहीं छोड़ते हैं। प्रैक्टिकल इसलिए नहीं छोड़ते हैं कि यार ऑनलाइन में फिर प्रैक्टिकल हमको कैसे कोई सिखाएगा, तो प्रैक्टिकल तो मतलब बहुत सीरियसली करना ही करना है, थ्योरी क्लासेस भी सीरियसली करना है। अब ऐसा नहीं कि हम कह रहे हैं कि मत करो, लेकिन एंजॉय वहीं पर किया जाता है, हम लोग तो वहीं पर करते हैं। आप क्लास जाओगे आपको खुद पता चल जाएगा। और जो ऑनलाइन लेक्चर्स देखते हैं हम लोग तो उसका नोट्स भी बनाते हैं। नोट्स बनाने का फायदा क्या है कि तो अभी प्रोफ, आप जितना भी प्रोफ एग्जाम दीजिएगा वो फायदा होगा, उसमें फायदा तो होगा ही होगा, प्लस NEET पीजी तक आपका वो नोट्स अगर बना हुआ रहे तो NEET पीजी की तैयारी में भी वो नोट्स काम आ जाएगा। अब बात करें एग्जाम्स की, टेस्ट्स की, तो हमारे कॉलेज के हिसाब से हम बताएंगे कि यहाँ पे कोई सेमेस्टर वेमेस्टर नहीं होता, यहाँ पे सीधे फर्स्ट प्रोफ का एग्जाम होता है। लेकिन उससे पहले पहला बीस दिन तक कोई एग्जाम नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद जो सेशनल होना शुरू हुआ, क्या बताएं यार, मतलब कि हर हफ्ता में एक सेशनल, कभी कभी हफ्ता में दो दो सेशनल हो जाता था, कभी दो हफ्ता में एक, कभी कभी खुशी होती थी कि यार महीने तक कोई सेशनल हुआ ही नहीं। और दो बार टर्मिनल होता है, एक टर्मिनल वन टर्मिनल टू, लेकिन ये सेमेस्टर जैसा टर्मिनल नहीं, टर्मिनल अलग चीज़ है बिल्कुल। इसमें बस आपको आधा चीज़ पढ़ाया जाएगा तो वो चेक किया जाएगा। तो हमारे कॉलेज में सेशनल्स रेगुलर होते हैं, टर्मिनल्स होते हैं दो, और फिर फर्स्ट प्रोफ का एग्जाम होता है। ये हम अपने कॉलेज के बता रहे हैं। हाँ, सबसे दिक्कत वाला बात क्या है कि जो एनाटॉमी होता है उसका हर टॉपिक के बाद टेबल वाइवा होता है। जे आर लोग वाइवा लेते हैं, मतलब कि जूनियर रेसिडेंट्स जो टीचर होते हैं वो लोग वाइवा लेते हैं, या फिर प्रोफेसर लोग लेते हैं। तो जे आर लोग हर टॉपिक के बाद वाइवा लेते हैं और प्रोफेसर लोग जब ग्रॉस टॉपिक, बड़ा टॉपिक खत्म हो जाता है तब लेते हैं वाइवा।
लेकिन जो वाइवा में यार क्या बताएं, जब वाइवा होगा पता चल जाएगा, या फिर अगर वाइवा के बारे में कुछ पूछना है तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं, हम रिप्लाई जरूर करेंगे। तो यही है कि हर टॉपिक के बाद वाइवा होता है और वाइवा में हालत खराब हो जाती है। इन सब के अलावा आपके दिमाग में एक बात तो आ ही रहा होगा कि यार आप पढ़ाई के बारे में बता दिए, आप क्लासेस बता दिए, आप टाइमिंग बता दिए, एग्जाम्स बता दिए, हर कुछ बता दिए, लेकिन एक चीज़ नहीं बताया, यहाँ पे इंजॉयमेंट होता है कि नहीं? मतलब MBBS कॉलेज में तो इंजॉयमेंट तो होता है, लेकिन यार हमारा कॉलेज जो JNMC MU है, क्योंकि ये अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का पार्ट है, तो यहाँ पे थोड़ा सा तहजीब फॉलो होता है, तो यहाँ पे बहुत कम ही फेस्ट होता है। कम बोले तो कम से कम हर कॉलेज में दो फेस्ट तो होता ही होता है, जैसे कि एक वाइट कोट सेरेमनी होगा क्योंकि वाइट कोट पहनाया जाता है, और दूसरा फ्रेशर पार्टी होता है। तो ये दो ही हमारे यहाँ भी होता है, इसके दो के अलावा तो नहीं होता है। कुछ कुछ स्टेट कॉलेजेस में मेरी मेरे कुछ दोस्त हैं, उसके स्टेट कॉलेज में इतना ज़्यादा फेस्ट होता है, कहाँ बताएं, मतलब खाली फेस्ट ही फेस्ट, ऐसा लगता है कि इधर टेस्ट हो रहा है उधर फेस्ट हो रहा है। फर्स्ट ईयर में आने के बाद आप समझ गए कि पढ़ाई कैसे, पढ़ाई क्या क्या करना है, सब्जेक्ट क्या क्या है, क्लासेस कितना इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल क्या इंपॉर्टेंट है, और फेस्ट क्या होगा, टेस्ट कब कब होगा, और भी कुछ जानकारी चाहिए आपको तो आप कमेंट में बता सकते हैं। That's it, I hope video helpful लगा हो। और फर्स्ट ईयर के जितने आपके फ्रेंड्स हैं, चाहे इस कॉलेज, हमारे कॉलेज JNMC के हों चाहे नहीं हो, आप पूरे इंडिया में शेयर कर सकते हैं, ऑलमोस्ट सेम सब कुछ होता है। और अगर आप मेरे चैनल पे अभी तक नए हैं तो यार सब्सक्राइब कर देना यार, इतना दिल से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सब्सक्राइब कर देना यार। Thank you.